Hello friends, स्वागत है आप सभी का ravi sir uk wale में। आज की वीडियो उत्तराखंड एसएससी 10+2 और ग्रेजुएट लेवल के लिए, जिसमें हम बात करेंगे समूह ग के जो आने वाले एग्जाम है, पटवारी, लेखपाल, कनिष्ठ सहायक और ग्राम विकास अधिकारी, VDO VPDO के जो भी आपके एग्जाम है उन सभी के लिए वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी। इस वीडियो में हम कवर कर रहे हैं उत्तराखंड का पर्यटन, जो कि हम आज 6th class करने वाले हैं। इससे पहले 5 क्लास हमने कर ली हैं इसमें, जिसमें हमने पढ़ा था उत्तराखंड के जो धार्मिक यात्राएं हैं, जैसे कि चार धाम यात्रा हो गया और कैलाश मानसरोवर की यात्रा, नंदा राजात की यात्रा, वो सभी चीज़ें हमने पढ़ी हैं। और आज की वीडियो में हम यहाँ पर पढ़ेंगे प्रमुख धार्मिक और दर्शनीय स्थल, जिसमें हम सबसे पहले बात करेंगे पंच बद्री और सप्त बद्री के बारे में। तो इनकी मान्यता भी उसी तरह है जिस तरीके से चार धाम यात्रा की मान्यता मानी जाती है, ठीक है। तो इसके अलावा आपको और भी क्लासेस हैं जो कि प्रोवाइड की जा रही है हमारे चैनल के माध्यम से, जिसमें कि आपको देखना है रीजनिंग की क्लास, कंप्यूटर की क्लास है और वर्ल्ड हिस्ट्री के टॉपिक आपको देखने को मिलेंगे, और इंडिया का हिस्ट्री, उत्तराखंड के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो कि 1000 क्वेश्चन है यहाँ पर, और उत्तराखंड का भूगोल। अगर आपने ये सारी वीडियोज़ नहीं देखे हैं तो इनको आप देख लेना, आने वाले एग्जाम के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। इसकी पीडीएफ आप कहाँ से ले सकते हैं, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। उसके लिए टेलीग्राम चैनल पर आपको मैं पीडीएफ प्रोवाइड करा देता हूँ, तो वहाँ से आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए हम मैप के थ्रू समझते हैं कि सबसे पहले ये जो पंच बद्री है वो कहाँ पर स्थित है। और ये पंच बद्री आपको देखने को मिलेंगे सबसे पहले चमोली ज़िले में। जितने भी बद्री हैं 5 के 5 और 7, तो ये सभी कहाँ पर स्थित है, चमोली में। और ये आपके सामने चमोली का मैप आपको दिखाई दे रहा है। तो चमोली में अगर हम सबसे नीचे से शुरू करें तो यहाँ पर है गैरसैंण, जो कि यहाँ पर ग्रीष्मकालीन राजधानी है उत्तराखंड की। तो यहाँ से शुरू होते हैं तो इसके पास ऊपर अगर आप जाते हैं तो कर्णप्रयाग पहुँचते हैं। तो कर्णप्रयाग से नीचे आपको एक बद्री देखने को मिलेगा जो कि है आद्री बद्री। आप इसी रूट पर ऊपर को जाइए, नंदप्रयाग, आप पंचप्रयाग का दूसरा प्रयाग नंदप्रयाग पहुँचेंगे, जहाँ पर नंदाकिनी नदी मिलती है। और उसके बाद यहाँ पर आप गोपेश्वर पहुँचेंगे, ठीक है। गोपेश्वर जो कि चमोली ज़िले का मुख्यालय है और यहाँ पर जो चमोली है वो स्थित है। चमोली से ऊपर और आप जाएंगे तो जोशीमठ पहुँचेंगे। जोशीमठ के जैसे ही जस्ट कुछ दूरी पर 6-7 किलोमीटर की दूरी पर यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा बृहद बद्री, ठीक है। बृहद बद्री कहाँ पर है, जोशीमठ के पास। फिर आप यहाँ पर पहुँचेंगे विष्णु प्रयाग, ठीक है। विष्णु प्रयाग आपको पता है सबसे पहला प्रयाग है, ठीक है, जहाँ पर पश्चिमी धौली गंगा और विष्णु गंगा नदी मिलती है, अलकनंदा नदी। तो विष्णु प्रयाग के बाद आप यहाँ पर ऊपर को जाएंगे पांडुकेश्वर, तो पांडुकेश्वर के पास ही आपको देखने को मिलेगा योग ध्यान बद्री।
उसके बाद आप पहुंचेंगे ऊपर को, और अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा बद्रीनाथ। तो अब हम देखते हैं यहाँ पर भविष्य बद्री कहाँ पर है। तो जोशीमठ से आप राइट साइड में जाएंगे तो यहाँ पर सुबेन नामक स्थान है। यहाँ पर सुबेन नामक स्थान पर आपको क्या मिलेगा, भविष्य बद्री। तो ये है आपके पंचबद्री जो कि चमोली जिले में आपको मैप के थ्रू मैंने दिखाए। अब हम इनके बारे में एक एक करके डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर अब हम देखते हैं पंचबद्री के बारे में एक एक करके। तो हमने इससे पहले चार धाम यात्रा के बारे में पढ़ा था और उसमें देखा था कि जो हिंदू धर्म है उसके लिए जो ये चार धाम है जैसे केदारनाथ, बद्रीनाथ, गंगोत्री, यमुनोत्री, तो इम्पोर्टेंट एक धार्मिक स्थल है। इसी प्रकार से पंचबद्री भी हिंदू धर्म के लिए एक महत्वपूर्ण तीर्थ स्थल माने जाते हैं। तो हमने बद्रीनाथ जब पढ़ा था तो बद्रीनाथ में हमने देखा था कि जो भगवान विष्णु हैं उनकी यहाँ पर पूजा की जाती है और उनकी यहाँ पर मूर्ति स्थापित है। तो पंच बद्री का मतलब यह है कि जो पांच बद्री हैं वहाँ पर भी जो भगवान विष्णु हैं उनके अलग अलग यहाँ पर मूर्तियाँ स्थापित हैं। उन्हीं के वजह से यहाँ पर इनको पंच बद्री के नाम से जाना जाता है और यहाँ पर भगवान विष्णु की आराधना की जाती है। और ये जो पांचों बद्री हैं हमने जैसे कि बात की थी अभी मैप में कि ये सारे चमोली ज़िले में हैं। और इस जो पंचबद्री हैं इनको दूसरा वैकुंठ के नाम से भी जाना जाता है धार्मिक ग्रंथों में। ये पांच बद्री कौन कौन है आपसे पूछ लिया जा सकता है कि इनमें से कौन सा बद्री है जो कि पंचबद्री में शामिल नहीं है। तो अगर आपको पता होगा तो आप इसको कर सकते हैं, जैसे कि बद्रीनाथ और योगध्यान बद्री, बृहद बद्री, भविष्य बद्री और आदि बद्री। ये पांचों बद्री आपको ध्यान में रखने हैं, याद करने हैं, जो कि पंचबद्री में शामिल हैं। अब हम एक एक करके पांचों बद्रियों को पढ़ते हैं, इनके बारे में डिटेल में डिस्कशन करते हैं। हम यहाँ पर बद्रीनाथ के बारे में नहीं पढ़ेंगे क्योंकि बद्रीनाथ के बारे में हमने चार धाम यात्रा के बारे में पढ़ लिया है। जब हमने चार धाम यात्रा की वीडियो बनाई थी उसमें बद्रीनाथ और केदारनाथ को एक साथ हमने पढ़ा था, तो उसी वीडियो को अगर आप देखेंगे तो वहाँ पर आपका बद्रीनाथ कंप्लीट हो जाएगा। उसके अलावा यहाँ पर बद्रीनाथ के बारे में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तो पंचबद्री में भी वही चीज़ है जो कि हमने चार धाम यात्रा में बद्रीनाथ के बारे में पढ़ा था। आप उस वीडियो को ज़रूर देख लेना, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो हम शुरू करते हैं यहाँ पर दूसरा बद्री जिसको हम आदि बद्री के नाम से जानते हैं। अगर हम आदि बद्री के बारे में बात करते हैं तो ये चमोली ज़िले के कर्णप्रयाग के निकट स्थित है, जैसे कि अभी हमने मैप में देखा। तो सबसे पहले अगर हम गैरसैंण से ऊपर जाते हैं तो स्टार्टिंग में ये पॉइंट हमको मिलता है आदि बद्री का। तो इसी वजह से इसको प्रथम तीर्थ अर्थात भगवान विष्णु के सबसे पहले जो दर्शन किए जाते हैं वो आदि बद्री में ही किए जाते हैं। आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि पंचबद्री में से सबसे पहले भगवान विष्णु के दर्शन कहाँ पर किए जाते हैं, तो आप बोलेंगे आदि बद्री में।
अगर इसके निर्माण की बात करें तो निर्माण आपसे नहीं पूछेगा मेरे ख्याल से, क्योंकि यहाँ पर जो निर्माण है वो एक अलग अलग मान्यताएं हैं जो कि अलग अलग इतिहासकारों के अनुसार है। जैसे पांडवों के अनुसार इसकी निर्माण किया गया था, ये भी मान्यता है एक। और अन्य मान्यता यह है कि जो 8वीं सदी में शंकराचार्य यहाँ पर आए थे उन्होंने इसका निर्माण किया था। और एक मत ये भी है कि 11वीं सदी में जो कत्यूरी राजा हुआ करते थे यहाँ पर, उन्होंने इसका निर्माण किया था। तो यहाँ पर अनेकों मत हैं जो कि यहाँ पर विरोधाभास उत्पन्न करते हैं इसके निर्माण से। तो सबसे दक्षिणतम अगर बद्री आपसे पूछ लिया जाएगा पंचबद्री में, तो आप बोलेंगे आदि बद्री, जो कि दक्षिणतम बद्री है। और इसकी जो हाइट है वो सबसे कम है, यानी कि जो पांचों बद्री हैं उनमें से सबसे कम ऊंचाई पर कौन है, ये है आदि बद्री। जो आदि बद्री है यहाँ पर 16 मंदिरों का एक समूह है, जिनमें सभी में भगवान विष्णु के अलग अलग प्रतिमाएं स्थापित हैं। और इनमें से एक जो मुख्य मंदिर है उसको हम बोलते हैं आदि बद्री। और आदि बद्री में आपसे पूछ लिया जाता है कि यहाँ पर किस प्रकार की मूर्ति स्थापित की गई है, तो आप बोलेंगे 1 मीटर ऊंची काली शालिग्राम की प्रतिमा स्थापित की गई है, यानी कि काली पत्थर की मूर्ति यहाँ पर स्थापित है भगवान विष्णु की। इसके सामने एक छोटा सा मंदिर है जो कि भगवान विष्णु का की जो सवारी मानी जाती है गरुड़, तो गरुड़ को समर्पित एक छोटा मंदिर है जो कि इसी के सामने स्थापित किया गया है। और यहाँ के जो ब्राह्मण होते हैं, यानी कि जो इसके सामने एक थापली गांव है, थापली गांव के ब्राह्मण जो हैं वो ही यहाँ के क्या होते हैं, पुजारी होते हैं। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि ये जो आदि बद्री है वो किस नदी के किनारे है, तो आप बोलेंगे नारायण गंगा या फिर आटागाड़ नदी के किनारे। आदि बद्री का स्थानीय नाम, यानी कि उसको स्थानीय नाम में किस प्रकार किस नाम से जाना जाता है, तो आप बोलेंगे इसको नौठा नाम से जाना जाता है। अब हम चलते हैं तीसरा बद्री जो कि है बृहद बद्री, यानी कि इसको बूढ़ा बद्री भी बोलते हैं। ठीक है, क्या बोलते हैं, बूढ़ा बद्री। आपको ये ध्यान में रखना है, जो कि जोशीमठ के पास में ही स्थित है। जोशीमठ के पास 7 किलोमीटर दूरी पर एक मठ है, अनिमठ। तो अनिमठ के पास ही स्थित है। आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है अनिमठ कहाँ पर स्थित है, तो अनिमठ आपको ऑप्शन में यहाँ पर पांचों बद्री के नाम दिए जाएंगे, तो आप उनमें से सही आंसर क्या करेंगे, बृहद बद्री के सामने अनिमठ स्थित है। यहाँ पर इसको तृतीय बद्री के रूप में जाना जाता है और यहाँ पर जो भगवान विष्णु है वो वृद्ध के रूप में यहाँ पर निवास करते हैं। ऐसा माना जाता है जो पुराणों में कि जो नारद मुनि थे उनकी ये क्या है, तप स्थली के रूप में जाना जाता है बृहद बद्री को। यहाँ पर जो नारद मुनि हैं उनको भगवान विष्णु ने क्या किया था, वृद्ध रूप में दर्शन दिए थे, इसी वजह से इसको बृहद बद्री के रूप में जाना जाता है। तो आपसे ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि बृहद बद्री में जो विष्णु है, भगवान विष्णु, उन्होंने किसको यहाँ पर वृद्ध रूप में दर्शन दिए थे, तो आप बोलेंगे नारद मुनि को। यहाँ पर आप देखेंगे कि जो शंकराचार्य हैं उन्होंने बद्रीनाथ की प्रतिमा सर्वप्रथम यहीं पर स्थापित की थी। यानी कि जो भगवान विष्णु हैं उनके सबसे पहले प्रतिमा कहाँ पर स्थापित की गई थी, तो बूढ़ा बद्री यानी कि बृहद बद्री में। तो इसी वजह से इसको क्या कहा जाता है, पहली बद्री के रूप में जाना जाता है। तो पहली बद्री कौन सी है, तो आप बोलेंगे बृहद बद्री। बृहद बद्री यानी कि यहाँ पर सबसे पहले भगवान विष्णु की प्रतिमा स्थापित की गई थी शंकराचार्य के द्वारा। और अगर आपसे पूछ लिया जाए प्रथम दर्शन कहाँ पर होते हैं भगवान विष्णु के, क्योंकि आप अगर यात्रा में जाएंगे पांचों बद्री के तो सबसे पहले आपको क्या देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपने देखा, ठीक है, आदि बद्री। तो आदि बद्री आप यहाँ पर देख सकते हैं, सबसे पहले था यहाँ पर आदि बद्री, तो यहाँ पर सबसे पहले दर्शन होते हैं। और जो बृहद बद्री है यहाँ पर सबसे पहले क्या किया गया था, मूर्ति स्थापित की गई थी। अब हम चलते हैं योगदान बद्री, जो कि चौथा बद्री है। तो योगदान बद्री के बारे में अगर बात करें तो ये पांडुकेश्वर के पास स्थित है और यहाँ पर क्या है, एक पांडव शिला भी स्थित है। और ये मान्यता है कि जो पांडवों का जन्म हुआ था यहीं पर हुआ था और पांडु की मृत्यु भी यहीं पर हुई थी। और यहाँ पर क्या किया गया था, जो पांडु थे उनके द्वारा भगवान विष्णु की कांसे की प्रतिमा यहाँ पर योग मुद्रा में, ध्यान मुद्रा में स्थापित की गई थी। तो इसी वजह से यहाँ पर इनको योग ध्यान बद्री के रूप में जाना जाता है। तो योग ध्यान बद्री के बारे में आपने यहाँ पर देखा। जब यहाँ पर जो बद्रीनाथ मंदिर है, जो बद्रीनाथ है, तो वहाँ के अगर शीतकाल में कपाट बंद होते हैं तो उस समय जो भगवान विष्णु की मूर्ति है वो यहीं पर स्थापित की जाती है, यानी कि पांडुकेश्वर के पास योग ध्यान बद्री में। दक्षिण भारत के जो भट्ट पुजारी होते हैं इस मंदिर के मुख्य पुजारी के रूप में जाने जाते हैं उनको। इतनी बात आपको यहाँ पर योग ध्यान बद्री के बारे में पढ़ना है। अब हम चलते हैं पंच बद्री का जो लास्ट बद्री है, भविष्य बद्री। भविष्य का मतलब है आने वाला जो कल है उसको हम भविष्य बद्री बोलते हैं। तो इसी वजह से जैसे कि यहाँ पर जो मूर्ति स्थापित है भगवान विष्णु की, वो आधे आकृति की मूर्ति स्थापित है, ठीक है। ऐसा माना जाता है कि जो आने वाले समय में यहाँ पर भविष्य बद्री में जो भगवान विष्णु है उनके पूर्ण रूप में यहाँ पर मूर्ति स्थापित की जाएगी और उनकी पूजा की जाएगी। इसी वजह से इसको भविष्य बद्री के रूप में जाना जाता है, जो कि जोशीमठ के पास सुबे नामक स्थान है, वहाँ पर ये स्थित है भविष्य बद्री, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको भविष्य बद्री के बारे में देखना है, आप यहाँ पर से देख सकते हैं। तो इस प्रकार पंचबद्री कंप्लीट होते हैं। अब हम चलते हैं सप्तबद्री में। जो पांचों बद्री हैं उनमें तो ये सप्तबद्री में पांचों बद्री तो शामिल ही हैं। दो बद्री कौन कौन से हो गए, एक तो हो गया ध्यान बद्री, एक हो गया नरसिंह बद्री। तो पांच बद्री के अलावा ध्यान बद्री और नरसिंह बद्री जो कि है आपको सप्तबद्री में देखने को मिलेगा। जो ध्यान बद्री है वो कल्पेश्वर के पास देखने को मिलेगा, जो कि चमोली में स्थित है, और उर्गम घाटी में। तो आपसे पूछ लिया जा सकता है कि उर्गम घाटी में कौन सा बद्री है, तो आप बोलेंगे ध्यान बद्री। ध्यान बद्री और योग ध्यान बद्री में आप कंफ्यूज मत होना। जो ध्यान बद्री है वो सप्तबद्री में आता है और जो योग ध्यान बद्री है वो आपका पंचबद्री में आ जाएगा।
ये जो नरसिंह मंदिर है ये आपको नरसिंह बद्री यहाँ पर जोशीमठ में देखने को मिलेगा। तो इस प्रकार से ये होते हैं कंप्लीट सप्त बद्री। तो thank you so much. अगली वीडियो में हम फिर से और लेके आएंगे पंच केदार के बारे में। तो वीडियो को शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।